Caribbean Premier League का मैच नंबर 22। अब टूर्नामेंट जो है अपने अंतिम चरण में आ चुका है, बस 10 ही मैच बचे हुए हैं और यहाँ पे एक होड़ सी लग गई कि अब कौन क्वालिफाई करेगा कौन क्वालिफाई नहीं करेगा। उसमें एक टीम जो है इस मैच में काफी ऊपर है, मतलब टॉप पे बैठी हुई टेबल के, और अब ऑलमोस्ट सील कर चुके अपना प्लेऑफ्स का बर्थ। और दूसरी टीम है जो बॉटम पे है, उन्होंने शायद अभी टूर्नामेंट से ऑलमोस्ट बाहर कह सकते हैं आप। तो आपके एक नजरिए से कहें तो इस मैच का टूर्नामेंट पे शायद कोई फर्क ना पड़े उतना, बट फैंटेसी के नजरिए से काफी फर्क पड़ सकता है, क्योंकि आपको एक क्लियर आइडिया होगा कौन से टीम के प्लेयर आपको लेने पड़ेंगे, क्योंकि परफॉर्मेंस किसका आ रहा है वो एक आपको आइडिया लग जाता है। तो उसके हिसाब से फैंटेसी पॉइंट के नजरिए से आपके काफी इंपॉर्टेंट मैच बन सकता है आपके लिए। प्लस आपको फैंटेसी पॉइंट्स के अलावा साथ में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक्स किसको रखना है, पिच रिपोर्ट कैसी है, प्लेयर बैटल्स कैसे, सारी डिटेल्स अगर जाननी है तो आप एकदम सही जगह पे आए हैं Fantasy Gully के इस वीडियो में। और इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलेगी, तो प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज एक लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर कमेंट तो आप करेंगे, साथ में नोटिफिकेशन आइकन दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो डालें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही तक पहुंचे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस मैच की, थोड़ी सी बिल्डअप कर लेते हैं। यहाँ पे मैच नंबर 22 18 सितंबर शाम को 7:30 बजे खेला जाएगा। 7:30 बजे मैच शुरू होने का टाइम है। आपके लिए क्रूशियल टाइम कितने बजे का है? 7 बजे का, जब टॉस होगा। और टॉस के बाद स्क्वाड में कुछ अपडेट्स, कुछ चेंजेस आ सकते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल फिक्सचर्स पे काफी डिपेंडेंसी रहती है सीपीएल की नॉर्मली कि इंटरनेशनल कौन सी टीम खेल रही है। हालांकि इस मैच पे शायद उतनी डिपेंडेंसी ना रहे, इसलिए ऑलमोस्ट सेम टीम खेल सकती है, बट कुछ एक आध चेंजेस हुए और किसी रीजन की वजह से तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ होगा आपको, उससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा 7:02 या 3 मिनट के अंदर कि भाई साहब फाइनल स्क्वाड अपडेट आ चुकी है। इसके अकॉर्डिंग आप अपने फाइनल स्क्वाड में चेंजेस कर लीजिए ताकि कोई ऐसा प्लेयर ना रह जाए जो उस दिन ना खेल रहा हो। ये सब आप कर सकते हैं सिर्फ एक सिंपल काम से। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप का लिंक जैसे मैंने कहा डिस्क्रिप्शन में दिया, प्लीज चेक that out. अब इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाले, लेकिन इसके अलावा और डिटेल्स चाहिए। मान लीजिए यहाँ पे तो हम आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की एक एक टीम दिखा पाएंगे, बट आपको 50-60 टीमें चाहिए। प्लस प्लेयर बैटल्स हम यहाँ पे कुछ मेन प्लेयर्स, 2-3 प्लेयर्स के बता पाएंगे। अगर आपको उसके मल्टीपल ऑलमोस्ट हर किसी के प्लेयर बैटल्स जानने हैं, आपको हर किसी का पिछले 2 साल का रिकॉर्ड जानना है, सारी डिटेल्स सारा स्टैट्स जानना है, आपके लिए एक ही डेस्टिनेशन है, www.fantasygully.com। Please check that out. उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, वेबसाइट का भी और ऐप का भी, तो प्लीज दोनों को चेकआउट करना मत भूलेगा। बाकी सारी डिटेल्स तो हम आपसे शेयर करने वाले इस वीडियो में, तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। आपके लिए टॉप फैंटेसी पिक्स, यानी कि अगर आप मल्टीपल टीम्स बना रहे हैं, 15 टीमें 20 टीमें, तो हर टीम का अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाना एक थोड़ा डिफिकल्ट काम होता है। इसलिए आपके लिए थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए हम टॉप 4 फैंटेसी पिक्स लेके आए हैं, ऐसे 4 प्लेयर्स जो आप अमूमन हर टीम में ट्राई कर सकते हैं और आपको कम से कम एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स दिलाने का मादा रखते हैं। तो आप उसके अकॉर्डिंग इन चारों को ट्राई कर सकते हैं और ये चारों प्लेयर्स आपके लिए वो एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स तो दिलवाएंगे, साथ में आपको नुकसान कम से कम होगा, फायदा होने के चांसेस बढ़ सकते हैं आपके। इसलिए आप इन चारों को ट्राई कर सकते हैं।
बारबाडोस से जेसन होल्डर, काइल मेयर्स और गयाना से हेनरी क्लासन और तबरेज शामसी, ये चार प्लेयर्स आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। और बाकी सारी डिटेल्स हम बात करेंगे, सारी डिटेल्स लिख देंगे आपको, लेकिन इंट्रो के बाद। नमस्कार दोस्तों, मैं रौनक कुमार की एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इस ब्रांड न्यू वीडियो में, जहां पे आज हम बात कर रहे हैं बारबाडोस बनाम गयाना के इस सीपीएल की मैच नंबर 22 है। बिना समय वेस्ट किए हम चलते हैं सीधा पिच एंड कंडीशंस की तरफ। कैसे पिच कंडीशंस हो सकते हैं, हालांकि थोड़े से डामाडोल है क्योंकि बारिश जो है काफी खलल डाल रही है, चाहे वो सीपीएल में हो, चाहे वो इंडिया में रोड सेफ्टी सीरीज हो या फिर लेजेंड्स की मैचेस हो, सब जगह बारिश थोड़ी थोड़ी खलल डाल रही है। इस मैच में भी खलल डालने के चांसेस है, लेकिन उसके बारे में बात करेंगे। पहले देख लेते हैं वेन्यू कौन सा। Venue Brian Lara stadium Trinidad, ये सीपीएल का पहला मैच खेले जाने वाला है। पिच सॉरी पहला नहीं, ये दूसरा या तीसरा मैच खेले जाने वाला है। बट इसका आपको कंडीशंस कैसे हैं, पिच रिपोर्ट कैसी है आपकी, वो मैं बताता हूँ आपको। पिच जो है बैटिंग सेकंड प्रेफरेबल, क्योंकि यहाँ पे अगर देखें अमूमन जो है ऑलमोस्ट 80 to 90% matches जो है बैटिंग सेकंड करके जीते जाते हैं। तो यहाँ पे एक तो वो रीजन हो गया। दूसरा रीजन यहाँ बैटिंग सेकंड का क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि बारिश आने के आसार है। यहाँ पे देखिए वेदर रिपोर्ट जो है, ये जो कारण है ना, ये यहाँ पे 77% ह्यूमिडिटी है, बारिश का भी 70 to 80% आने का चांसेस है। सुबह वहां पे लोकल टाइम के हिसाब से 10 बजे के आसपास मैच होता है, तो 10 से लेके लगभग 3-4 बजे तक आपको 70 to 80% बारिश का अनुमान अभी के हिसाब से, वेदर रिपोर्ट के हिसाब से है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको शायद कंप्लीट मैच देखने को ना मिले, शॉर्ट एंड मैच देखने को मिले। और जब भी शॉर्ट एंड मैच होता है, मान लीजिए 10 ओवर का, 15 ओवर का, तो उस केस में 99% of the times batting second team को फायदा होता है, क्योंकि उनको एक टारगेट पता रहता है कि कितना चेज करना है और विकेट्स 10 के 10 रहते हैं, तो मार धार के वो लोग टारगेट तक 90% टाइम पहुंच जाते हैं। इसलिए बैटिंग सेकंड टीम के आप यहाँ पे 6 खिलाड़ी चूज कर सकते हैं। जो भी टीम बैटिंग सेकंड करने वाली है उसके आप 6 या 7 खिलाड़ी चूज कर सकते हैं। आपके लिए फैंटेसी टिप नंबर 1 था। तो आप ये सब बातें ध्यान में रखिएगा, तो आपको एक बेहतर टीम बनाने का मोटिवेशन मिलेगा, प्लस आपकी स्ट्रेटेजी भी सही होती जाएगी हर एक मैच के साथ। बाकी बैटिंग रिकॉर्ड 122 का भले यहाँ पे दिखा रहे हैं हम, लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखें तो आपको एक डिफेंडेबल स्कोर बनाने के लिए इस ग्राउंड पे कम से कम 160 के आसपास बनाना पड़ेगा, ताकि आपका स्कोर जो लगे कि हाँ डिफेंड कर। क्योंकि यहाँ पे दूसरी बात एक और है, यहाँ पे स्पिनर्स काफी अच्छा करते हैं। ऑलमोस्ट 70% विकेट्स पिछले 5 मैचेस में स्पिनर्स ने लिए हैं, 70% विकेट्स। बट पेसर्स अच्छा करते हैं सेकेंड इनिंग्स में। अब पेसर्स को आप कब लेंगे, एक तो या तो सेकेंड इनिंग्स में लीजिए अगर फुल मैच हो रहा है, नहीं तो आप स्पिनर्स को रिप्लेस कीजिए पेसर्स से जब आपको लगे कि बारिश होने वाली है। आप वापस से टॉस के टाइम पे एक बार वेदर रिपोर्ट वापस से चेक कर लें, अगर बारिश हो रही है, बारिश से इंपैक्टेड मैच है, तो आप स्पिनर्स कम लें, पेसर्स को थोड़ा ज्यादा रख सकते हैं टीम में। चलिए ये थी पिच एंड कंडीशंस। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे हेड टू हेड की। दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड कैसी है। तो यहाँ पे बारबाडोस रॉयल्स और गयाना के बीच में जो है 6 और 13 का ओवरऑल का, लेकिन लास्ट 5 काफी कॉम्पिटिटिव, लास्ट 5 में 2 और 3 का इनका रेशियो है, तो कॉम्पिटिटिव आप देख सकते हैं। और इस वेन्यू पे भी 1-2 का है। गयाना जो है 2 बार जीती है और बारबाडोस एक बार जीती है। आमने सामने जब खेली, 3 मैचेस खेली आमने सामने, उसमें 2 बार गयाना, 1 बार बारबाडोस, ऐसे जीती है। तो कुछ वैसा एकदम ड्रास्टिक आपको डिफरेंस नहीं दिखाई देगा, लेकिन पॉइंट्स टेबल में फिलहाल काफी डिफरेंस है। एक टीम टॉप पे है, एक टीम बॉटम पे है, तो उस हिसाब से आपको शायद उतना कॉम्पिटिटिव मैच देखने को ना मिले, लेकिन फैंटेसी पॉइंट्स के नजरिए से जैसे मैंने कहा आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब हम फैंटेसी पॉइंट्स की बात कर ही रहे हैं, आपको फैंटेसी टीम दिखाएंगे भी, स्मॉल लीग की अलग, ग्रैंड लीग की अलग, पूरा लास्ट तक देखिए। लेकिन उससे पहले चलते हैं कि हमारा प्लेइंग 11 कैसे हो सकता है, प्लेइंग 11 दोनों टीम का कैसे हो सकता है। तो मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि कुछ चेंजेस होने वाले जो लास्ट मैच खेला था इन्होंने उसके अकॉर्डिंग, बट अगर कुछ चेंजेस हुए तो जैसा मैंने कहा कि आपको हमारे ऐप से नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आपको और कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम आपके लिए one stop shop fantasy gaming destination है, तो वो आपके लिए पूरा कवरेज मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं हम कि जो लास्ट मैच का प्लेइंग 11 था वो ऑलमोस्ट सेम खेलने वाले हैं। अब वो क्या है, Rahkeem Cornwall, Kyle Mayers, Corbin Bosch, Quinton de Kock, David Miller, Azam Khan, Jason Holder, Obed McCoy, Mujeeb Ur Rahman, Joshua Bishop और रेमन सिमंस। और इसमें जो है यहाँ पे आप देखें David Miller, Azam Khan, Jason Holder और ओबेड मैकॉय, ये आपको थोड़ा ऊपर नीचे बैटिंग ऑर्डर इनका हो सकता है मैच के सिचुएशन के ऊपर। तो ये फिलहाल नॉर्मली ऐसा रहता है, बट मैच के सिचुएशन के ऊपर एक आध ऊपर नीचे हो सकता है। जैसे कि पिछले मैच में मेरे ख्याल से डेविड मिलर नीचे आया था, आजम खान ऊपर आए थे, ऐसा हुआ था शायद। तो वो आप ट्राई कर सकते हैं कि उस थॉट प्रोसेस से मैच, तो उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, प्री प्लान कुछ नहीं कर सकते, वो मैच की कंडीशन पर डिपेंड करेगा। यहाँ पे मैंने दिखाई कि स्ट्रेटेजिकली कैसा टीम बन सकता है आपका और इसके अकॉर्डिंग आप कैसी टीम बना सकते हैं। बाकी एक आध कुछ चेंजेस तो मैच में आपके गट फीलिंग के आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कैसे चेंजेस किए, वो तुक्का लग गया। बाकी जितने स्टैट्स हम आपको दे सकते हैं, जितना आपको बैकअप दे सकते हैं उतना आपको दे रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हैं, जैसे कि एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स हैं आपको पिछले 10 मैचेस का, पिछले 10 T20 का, लास्ट 5 रन है, लास्ट 5 विकेट है, सब कुछ दिया हुआ है आपको। अगर आपको स्क्रीन पर अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है तो आपके लिए हम ये पीपीटी जो है आपको कमेंट सेक्शन में डाल देंगे। कमेंट सेक्शन में पहला जो कमेंट होगा उसमें आपको ये पीपीटी मिल जाएगी, आप डाउनलोड करके सारा स्टैट्स खुद चेक कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हैं और आप अपनी टीम बना सकते हैं। तो वो आप ट्राई कर लीजिएगा। बाकी हम चलते हैं अब गयाना की प्लेइंग 11 कैसी दिख सकती है। ये भी मैं कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि कुछ चेंजेस होंगे, अगर कुछ एक आध चेंजेस हुए तो आपको इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन मिल ही जाएगा। गयाना के लिए मैंने Paul Stirling, Chanderpaul Hemraj, Colin Ingram, Heinrich Klaasen, Shimron Hetmyer, Keemo Paul, Romario Shepherd, Odean Smith, Junior Sinclair, Imran Tahir और तबरेज शम्सी। ये जो है इनकी 11 है और यही 11 मोस्टली आपको देखने को चाहिए, आपको जो इस मैच में आपको सेम देखने को मिलेगी। और कुछ एक आध चेंजेस हुए तो शायद आपको हम शायद नहीं आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इन दोनों टीमों की मिला के आपकी फैंटेसी 11 कैसी बनी चाहिए, तो दोनों टीम को के मतलब मेन प्लेयर्स कौन से हैं आपको जो फैंटेसी पॉइंट्स दिलवा सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले उससे देख लेते हैं कि प्लेयर बैटल्स कैसे, मतलब दोनों टीम के बीच में प्लेयर बैटल्स कैसे, ताकि आपको पता चले कि किसको एक टीम में रखना है किसको दूसरे टीम में आप ट्राई कर सकते हैं।
तो अगर प्लेयर बैटल्स की बात करें तो हम प्लेयर बैटल्स में देखते हैं यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग बनाम मुजीबुर रहमान, ये आपका पहला प्लेयर बैटल। अब इनके बीच में कैसा रिकॉर्ड है तो यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग जो है कुछ 58 गेंदों में 65 रन बनाए जरूर हैं, लेकिन 5 बार आउट भी हुए हैं, तो उतना कुछ खास स्ट्राइक रेट नहीं है। और वैसे ही पॉल स्टर्लिंग काफी अभी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो आप अपने टीम से शायद उनको दूर ही रखना चाहेंगे। मान लीजिए ग्रैंड लीग में 20 टीम को बना रहे हैं, 20 टीम में से एक टीम में भले आप पॉल स्टर्लिंग को ट्राई कर लें, लेकिन अभी जिस तरह से उनका फॉर्म चल रहा है और खास तौर से मुजीबुर रहमान वो ओपन करने आते हैं बॉलिंग और पॉल स्टर्लिंग ओपनिंग बैटर है, तो उन दोनों का भिड़ंत तो होगा। और हर बार मुजीबुर रहमान ही बाजी मार के लेके जाते हैं। ऑलमोस्ट 58 बॉल्स में 65 रन दिए T20 में, 110 का स्ट्राइक रेट है, कुछ खास नहीं है, लेकिन 5 बार आउट भी किया। तो उस थॉट प्रोसेस से आप ट्राई कर सकते हैं कि शायद आप पॉल स्टर्लिंग को ट्राई ना करें। अगर कर भी रहे हैं तो जैसा मैंने कहा कि ग्रैंड लीग की अगर 20 टीम बना रहे तो 20 में से किसी एक आध टीम में आप ट्राई कर लीजिएगा। बाकी जेसन होल्डर बनाम रोमारियो शेफर्ड, अब इन दोनों के बीच में कैसा रिकॉर्ड है, इन दोनों का रिकॉर्ड बताऊं मैं आपको। 18 बॉल में 22 रन दिए हैं और 3 बार आउट किया है। तो इनका भी वही है कि जेसन होल्डर जो स्ट्रगल करते हैं रोमारियो शेफर्ड की प्रेजेंस में, तो वहां पे आप इन दोनों को शायद एक टीम में ट्राई ना करना चाहें। हालांकि अगर आप ट्राई कर भी दोनों को एक टीम में, तो आप ये थॉट प्रोसेस लगा के चलें कि अगर मतलब आप बाकी लोग का बैलेंस कैसा बना रहे हैं, तो इन दोनों को आप ट्राई कीजिए। अगर आप एक ही टीम बना रहे हैं, अगर आप मल्टीपल टीम्स बना रहे हैं, मान लीजिए आपने 5 टीम बनाई है, 10 टीम बनाई है, तो आप स्ट्रेटेजी ये रखिए कि एक आध टीम में आप दोनों को साथ में रखिए, बाकी टीम्स में जो है आप अलग अलग रखिए। एक टीम में जेसन होल्डर को, एक टीम में रोमारियो शेफर्ड को। बाकी चंद्रपोल हेमराज बनाम जेसन होल्डर, इनको अगर आप देखें तो चंद्रपोल हेमराज जो है ये भी स्ट्रगल करते हैं जेसन होल्डर के अगेंस्ट। 51 गेंदों में 57 रन बनाया तो है, लेकिन 3 बार आउट भी हुआ है। तो ये आपके तीनों प्लेयर्स जो है यहाँ पे तीनों जो बैटर्स हैं वो इन तीनों बॉलर्स के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, तो उसके हिसाब से आप अपनी टीम और अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। आप आपने क्या स्ट्रेटेजी बनाई है, क्या स्ट्रेटेजी लगाई है और क्या कैसी आप टीम बनाने की सोच रहे हैं, वो सब हमें कमेंट्स में आप लिख के बता सकते हैं। प्लीज कमेंट्स में आप जो भी लिखना चाहते हैं वो आप दिल खोल के लिखिए, हम हर कमेंट पढ़ते हैं आपका। भले हर कमेंट का रिप्लाई ना दे पाए बट कमेंट आपका पढ़ा जाता है और उसकी चर्चा, अगर कुछ इंटरेस्टिंग कमेंट आया तो उसकी चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर करेंगे। तो प्लीज आप कमेंट्स करना मत भूलिएगा। चलिए आगे चलते हैं हम इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी की तरफ। इन्वेस्टमेंट, अब टीम तो आप बना लेंगे हमारी स्ट्रेटेजीज देख के, हालांकि हमको टीम दिखाएंगे कि टीम बनानी कैसे है, लेकिन आपने टीम बना ली है तो आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी कैसी होनी चाहिए, क्योंकि आप टीम कितनी भी अच्छी बना लें, कॉन्टेस्ट अगर गलत खेल रहे हैं तो वहां पे आपको नुकसान होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब मेरे हिसाब से, यानी कि Fantasy Gully के हिसाब से आप कह सकते हैं कि आपको लो टू मीडियम खेलना चाहिए, क्योंकि आपको ये जो प्लेयर्स है इनका रिस्क फैक्टर पता नहीं उतना, अगर पता है तो भी आपको स्टैट्स के थ्रू पता है, तो कौन चलेगा कौन नहीं चलेगा ये एक आप अनुमान लगा सकते हैं on the basis of stats. तो इसलिए आप लो टू मीडियम ही खेलिए, ज्यादा हाई रिस्क मत खेलिए। और head to head small league में ज्यादा टीमें लगाइए, ग्रैंड लीग में कम, क्योंकि सिंपल मैच है। ग्रैंड लीग का आप देखें कितने प्लेयर्स खेलते हैं उसमें, उसके अकॉर्डिंग आपका परसेंटेज क्या जीतने का, मेरे ख्याल से 0.001% के आसपास जीतने का परसेंटेज रहता है और small league head to head में आपका 50 to 70% रहता है कि आप जीत सकते हैं। तो उस सिंपल मैथ्स के थ्रू आप समझ सकते हैं कि आपको किसमें ज्यादा टीम लगानी चाहिए, तो आपका बैलेंस शीट जो हमेशा पॉजिटिव में रहेगा। आप इसमें ट्राई कर सकते हैं। बाकी तो फिर जो आपकी मर्जी है, play the contest that suits you the most, जो आपको सुटेबल लगता है, जितनी आपकी बजट है, जो आपका रिस्क एपेटाइट है, उसके अकॉर्डिंग आप कोई भी टूर्नामेंट खेलिए, कोई भी कॉन्टेस्ट खेलिए, you are free to play everything, but इसको एक कॉन्टेस्ट की तरह खेलिए, इसको एक लत मत लगाइएगा, वो मेरी सलाह है। चलिए अब आ गए जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसके लिए अभी तक रुके हुए हैं, और अभी तक रुके हुए हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब आपके लिए आ गया सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड जो आप बेसब्री से इंतजार करते हैं और अभी तक इंतजार कर रहे हैं। ये है आपका फैंटेसी 11 स्मॉल लीग और हेड टू हेड का। ध्यान रखिए small league head to head के लिए, ग्रैंड लीग के लिए नहीं है। आप please small league head to head में ही ट्राई करें इनको। विकेट कीपर्स में Quinton de Kock, Heinrich Klaasen, batters में Kyle Mayers, David Miller, Shimron Hetmyer, Chandrapaul Hemraj, allrounders में Jason Holder, Romario Shepherd, bowlers में ओबेड मैकॉय, तबरेज शम्सी और मुजीबुर रहमान। ये आपकी 11 ऐसी दिख सकती है। और इसमें आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है, तो यहाँ पे हेनरिक क्लासन हो गए, काइल मेयर्स हो गए, जेसन होल्डर हो गए, रोमारियो शेफर्ड हो गए। ये आपके small league head to head के लिए प्लेयर्स थे। ऐसे प्लेयर्स जो अमूमन अच्छे फैंटेसी पॉइंट्स आपको, मतलब एक एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स कम से कम दिलवा देते हैं। अब इसमें अगर आप कुछ इंपैक्ट प्लेयर्स को जोड़ देंगे, कुछ ऐसे प्लेयर्स जो जिस दिन चलते हैं उस दिन काफी अच्छा करते हैं, जिस दिन नहीं चलेंगे उस दिन आपको 0 पॉइंट दिलवा सकते हैं, वैसे प्लेयर्स आप ऐड कर दें 2-3 तो वो आपके ग्रैंड लीग के प्लेयर बन सकते हैं। बट इस टीम को भी आप एग्जैक्टली कॉपी मत कीजिएगा, इस टीम को भी आप रखें, इंस्पिरेशन लें इस टीम से और इस टीम की स्ट्रैटेजी फॉलो करें। स्ट्रैटेजी फॉलो करके आप चाहें तो एक अपनी टीम बना सकते हैं जिसमें एक आध कुछ चेंजेस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर सबकी सेम टीम रहे तो जीतेगा कौन, ये सिंपल सा लॉजिक है। तो इसलिए आप सेम टीम ना रखें, एक आध कुछ चेंजेस करें और कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी के अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई कीजिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे 4 ऑप्शंस दिए हैं, Heinrich Klaasen, Kyle Mayers, Jason Holder, Romario Shepherd. अगर आप 10 टीम बनाए तो एक टीम आप ट्राई कीजिए काइल मेयर्स, जेसन होल्डर को, दूसरी टीम आप ट्राई कर सकते हैं हेनरिक क्लासन, रोमारियो शेफर्ड को, तीसरी टीम आप ट्राई कर सकते हैं काइल मेयर्स, हेनरिक क्लासन को। ऐसे आप मल्टीपल कॉम्बिनेशन ट्राई कीजिए ताकि किसी एक टीम के ऊपर आपकी विनिंग की डिपेंडेंसी ना रहे। आप जीतेंगे तो किसी एक टीम से जीत सकते हैं, बट वो टीम आपके पास होनी चाहिए उसके लिए। तो इसलिए आप अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई कीजिए ताकि आपके जीतने का परसेंटेज बढ़ सके। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे our fantasy 11 grand league के लिए। जी हाँ, बहुत लोग इसी के लिए स्पेसिफिकली आते हैं, तो आप लोग जो हमारे दोस्त हैं जो ग्रैंड लीग के लिए स्पेसिफिकली रुके हुए थे अब तक, उनके लिए हम आ गए हैं। ग्रैंड लीग का आपका टीम कैसी दिख सकती है, एक स्ट्रेटेजी कैसी होनी चाहिए, क्या क्या चेंजेस हमने किए हैं स्ट्रेटेजिकली, वो आप देख लीजिए, फिर आप अपने अकॉर्डिंग भी ट्राई कर सकते हैं। विकेट कीपर्स में वापस से वो दोनों हैं आपके Quinton de Kock, Heinrich Klaasen. Batters में हमने एक कम किया, ऑलराउंडर एक बढ़ाया, क्योंकि आपको डुअल फैंटेसी पॉइंट्स मिलते हैं उनसे, तो इसलिए आप वो ट्राई कर सकते हैं, स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकते हैं। Quinton de Kock, Heinrich Klaasen wicket keepers में, बैटर्स में Kyle Mayers, David Miller, Chandrapaul Hemraj, allrounders में Jason Holder, Corbin Bosch, Odean Smith, ये आपके 3 ऑलराउंडर्स हो गए। अब देखिए ओडेन स्मिथ का बात, जैसे मैंने कहा कि इंपैक्ट प्लेयर्स, तो आपके इंपैक्ट प्लेयर्स में ओडेन स्मिथ मेरे ख्याल सबसे टॉप पे आते होंगे, क्योंकि जिस दिन चल गए उस दिन 4-5 विकेट भी ले लेंगे विकेट, और प्लस आपको बैटिंग भी धुआं करके दे देंगे। लेकिन जिस दिन नहीं चलेंगे उस दिन रन्स भी खाएंगे और जीरो पे आउट भी हो सकते हैं। तो इसलिए आपके ऐसे इंपैक्ट प्लेयर्स एक आध रखिए अपनी टीम में, ग्रैंड लीग में खास तौर से, जो जिस दिन चलेंगे उस दिन आपका बस बंटाधार कर देंगे, मतलब बंटाधार नहीं, मतलब आपकी विनिंग्स जो है एकदम ऊपर तक लेके जा सकते हैं। तो इसलिए आप एक आध प्लेयर ऐसे ट्राई कीजिए, जैसे कॉर्बिन बॉश हो गए, ओडेन स्मिथ हो गए आपके, फिर गुड़केश मोती हो गए, ये जिस दिन अच्छा करते हैं उस दिन काफी अच्छा उनका लय पकड़ लेते हैं वो, तो आप इन दिनों को ट्राई कर सकते हैं। बॉलर्स में ओबेड मैकॉय, तबरेज़ शम्सी, गुड़केश मोती, ये आप ट्राई करते हैं बॉलर्स में। अब इनके कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन कौन है ग्रैंड लीग के, वो ध्यान से सुन लीजिए। Quinton de Kock, Kyle Mayers, Corbin Bosch, Odean Smith, ये चार प्लेयर्स आप ट्राई कर सकते हैं। एक तबरेज़ शम्सी एक एडिशनल ऑप्शन दिया मैंने, क्योंकि वो स्पिन आपको मतलब अगर सूटेबल रही, ये आप तभी ट्राई करें जब तबरेज़ शम्सी जो है फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग कर रहे हो। अगर सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग कर रहे हो तो आपको ट्राई शायद ना करना चाहिए, क्योंकि उसमें पेसर्स अच्छा करते हैं। आप तबरेज़ शम्सी को तभी ट्राई करें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, खासतौर से ग्रैंड लीग में, जब वो फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग कर रहे हो, वापस से रिपीट कर रहे हो, फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग कर रहे हो तभी ट्राई कीजिएगा। बाकी आपके चार ऑप्शन है आपके यहाँ पे Quinton de Kock, Kyle Mayers, Corbin Bosch और ओडेन स्मिथ, आप ट्राई कर सकते हैं चार प्लेयर्स को। चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही था। अगर आपको अभी तक टीम पसंद आई स्मॉल लीग की, हेड टू हेड की, ग्रैंड लीग की और हमारे सारे स्टैट्स पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर कमेंट तो कीजिए ही, साथ में आप नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दीजिए। फिलहाल वीडियो में इतना ही था, लेकिन जाने से पहले वापस रिपीट करूंगा, प्लीज आप लोग www.fantasygully.com को चेकआउट करना मत भूलिए। हमारा वेबसाइट है, यहाँ पे आपको और भी काफी डिटेल्स मिलेंगे, जैसे मैंने कहा कि मल्टीपल टीम्स 50-60 टीमें मिलेंगी, आपको हर प्लेयर का स्टैट्स मिलेगा और भी बहुत बहुत चीजें आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। साथ में हमारा ऐप भी है जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ऐप से आपको काफी बेनिफिट्स और होते हैं, जैसे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा टाइम टू टाइम, आपको सारे स्टैट्स जो है फिंगर टिप्स में मिल जाएंगे, तो आपको यूजर फ्रेंडलीनेस बढ़ जाएगा आपका। तो इसलिए आप इन दोनों को डाउनलोड कर लीजिए, सॉरी ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वेबसाइट को चेकआउट करना मत भूलिएगा। बाकी हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, खासतौर से Telegram पे, जहां पे जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक दिया हुआ है, तो आप प्लीज चेकआउट करना मत भूलिए। कम्युनिकेशन ऐसे चलते रहना चाहिए। मैं फिलहाल इस वीडियो से अलविदा कहता हूं। मैं Raunak Kumar Kedia signing off till the next time we meet.